हाव दो फीक्स वान प्लस सेवेंटी आटोमेटिकली स्वीच ओफ प्रॉब्लेम नमस्का दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको वताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने वान प्लस के दिवाइस में आ सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपके मॉबाइल पर कुछ प्रॉब्लेम्स के वज़ए से हो सकते हैं बग प्रॉब्लेम और सकते हैं सारे साथ दोस्तों कोई सेटिंग जो है उसके वज़ए प्रॉब्लेम आते कई बार तो मैं आपको complete solutions इस वीडियो में बताने वाला हो मैं आपको एक सेटिंग बताने वाला हूँ तो आप उसको भी चेक जरू से कर ले ना क्यूंकि दोस्तों हमेशा उसके वज़े से भी प्रॉब्लेम आते रहते हैं ठीक है चले दोस्तों वीडियो को बीना देर के हुए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बैल आइकोन को क्लिक करें और अगर आप आप आपको लिंक मिल जाएगा चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आपकी मोबाइल आटोमेटिक स्विच ओफ होते जा रहा है सबसे पहले आ आपको यूटिलिटीस या फिर सिस्टेम के अंदर पर आसानी सी मिल जाएगा ओके यूटिलिटीस की ओप्षिन पर शेडिल पाउर ओन ओफ है अगर गलती से भी यह जो सेटिंग है सिगन वाला पाउर ओफ यह टाइम सेड हो जाते कभी भी सेड हो सकते अगर यह गलती से इनेबल हो जाते तो आपके मोबाइल आटोमेटिक स्वीच ओफ हो जाएगा ठीक है एस सजेस्टेट टाइम तो आपको यह सबसे पहले चेक करना है ठीक है अगर ओन है ओफ कर दीजे प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाएगा लेकिन अगर आपका यह प्रॉब्लम नहीं है तो एपलिकेशन यानि कि कोई भी अंजान वेबसाइट से इंस्ट्रॉल किया हुआ एपलिकेशन डिलेट करें ठीक है एंड सारे साथ दोस्तों मोबाइल पर काई ज़्यदा एपलिकेशन से तो आप उनको भी डिलेट करें तो इस से दोस्तों आपको काफी ज़्यादा जाएगा क्योंको दोस्तों अगर आपकी मॉबाइल पेज जाला से ज्यादा जो है रन करते तो आपको प्रॉब्लेम हो सकते हैं ठीक है तो आपको कुछ एप्लिकेशन जो है उसको भी क्लीन अप करना होगा कि सारे साथ दोस्तों यहाँ पर यह सब करने के बाद ठीक है अब अपने मॉबाइल के जो सृफ़्फेर उसको भी अपडेट कीजिए उसके लिए पकुश सेटिंग पर जाना है स्क्रॉल डाउन करना है इस्टेम पर जाना है और श्चैम अप्लिप्श को कर लेका गयूं दो तो इससे दोस्तों आपका जो problem है solve हो जाएगा ठीक है तो अगर आपका mobile automatic switch off होते हैं तो आप यह सारे solution follow up कर सकते हैं तो इन सब से दोस्तों आपको काफी जड़ा मदद मिल जाएगा ठीक है सबसे परहे तो आपको restart करना है mobile के cache clear करना है and applications को check out कर लेना है unused application को delete करें ठीक है और background uses check करते हैं mobile का सारे सार कोई bad application है तो इनको delete कीजिए mobile software update कीजिए तो इन सबसे आपका जो problem है solve हो जाएगा तो आप पहले इनको follow करके देखें अगर फिर भी problem होते तो mobile को safe mode पे reboot करें उसके लिए क्या करना है आपको power button press and hold करना है उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा power of button तो यहाँ पर टेप करके रखना है और ok कर देना है जैसे ok करेगा आपके mobile reboot हो जाएगा safe mode पे ठीक है तो इस तरीके से आप safe mode पे अपने phone को reboot करें and then check out करके देख सकते हैं कि आपके जो issue है वो fixed हो आए या नहीं हो आए अगर problem आभी वह आ रहा है तो आप जाए दोस्तों मोबाइल के सेटिंग पर scroll down करें ठीक है एंड अभी दोस्तों आप जाए अपने system पर reset option पर click करें and then reset कर दीजिए अपने mobile को factory data reset करना है और उसके बाद जाके problem solve हो जाएगा अगर आप mobile पर हाई gaming बगारा करते हैं ठीक है तो वह सब आप avoid कीजिए क्योंकि दोस्तों gaming बगारा करने से भी switch of problem आ जाते है ठीक है तो यह है दोस्तों आपका solution उमेड करते हैं आपको वीडियो पसने होगा thanks for watching